सुध बुध लौटी तो भरत रानी कौशल्या के महल की ओर चल पड़े। उनसे लिपट कर बच्चों की तरह बिलख कर रोए। उनके चरणों में गिर पड़े। कौशल्या आहत थी। अर्थात बच्चों, अपनी परिस्थिति को संभालते हुए जब भरत उठते हैं तो वो उठते के साथ तुरंत ही रानी कौशल्या के महल की ओर चले जाते हैं और उनसे एक छोटे बच्चे की भांति, एक छोटे बालक की भांति लिपट कर बहुत रोते हैं और उनके पैरों में भी गिर जाते हैं। लेकिन कौशल्या बहुत आहत थी। आहत का मतलब ये होता है बच्चों कि अत्यधिक दुखी होना, यानी कौशल्या कैकेयी के किए गए बर्ताव के कारण काफ़ी आहत थी, बहुत दुखी थी। उन्होंने कहा, पुत्र, तुम्हारी मनोकामना पूरी हुई, तुम जो चाहते थे वो हो गया। राम अब जंगल में है, अयोध्या का राज तुम्हारा है। तुम बस, मुझे बस एक दुख है, कैकेयी ने राज लेने का जो तरीका अपनाया वो अनुचित था, निर्मम था। तुम राज करो पुत्र, पर मुझ पर एक दया करो, मुझे मेरे राम के पास भिजवा दो। अर्थात बच्चों, यहाँ पर कौशल्या ने भी पहले भरत को दोषी ही पाया है और उसी चीज़ से आहत होकर उन्होंने कहा है कि तुम्हारी मनोकामना तो पूरी हो गई और तुम जो चाहते थे वो हो गया। अब तो राम भी जंगल में चला गया है, अयोध्या का राज अब तुम्हारे हाथ में है। मुझे तो बस एक ही बात का दुख है कि कैकेयी ने जो तरीका अपनाया था राज को लेने के लिए, अनुचित का अर्थ होता है बच्चों जो उचित ना हो, यानी जो सही ढंग से ना किया गया हो। और निर्मम का अर्थ होता है निष्ठुर। अर्थात ये जो तरीका उन्होंने अपनाया था कि उन्होंने दो वरदान ठीक एक दिन पहले मांगना, ये सारी बातें जो क्रियाकलाप हो उसी के दुख से व्यथित राजा दशरथ की मृत्यु हो जाना, इन सभी चीज़ों से वो बहुत आहत थे और इस नाते से वो उस तरीके को क्या कहती हैं, गलत बताती हैं। तुम राज करो पुत्र, और मुझ पर बस एक ही दया करो कि मुझे भी मेरे राम के पास भिजवा दो। अर्थात यहाँ पर जब भरत उठते हैं बच्चों तो वो तुरंत उठ कर जाते हैं रानी कौशल्या के कक्ष में और वहाँ जाके एक बालक की भांति, जैसे एक बच्चा अपनी माँ के पास जाकर बिलख कर अपने दर्द को बयां करता है, ठीक उसी प्रकार से भरत भी जाते हैं। लेकिन कैकेयी के किए गए कार्यों के कारण कौशल्या भी आहत थी, परेशान थी और दुखी थी और कहीं ना कहीं वो बात उन्हें खाई भी जा रही थी, क्योंकि उन्होंने अपना पति खो दिया था, अपना बेटा भी खो दिया था। इस नाते से एक माँ की जो पीड़ा थी वो उभट के आ जाती है, वो ऊपर आ जाती है भरत के सामने और भरत से वो कह भी डालते हैं कि जो तुम चाहते थे वो तो हो गया, जो तुम्हारी मांगे थी वो सारी पूरी हो गई, अब ये पूरा राज्य तुम्हारा है, तुम इस पर राज करो, राम तो वनवास चला गया है। बस मुझे एक ही चीज़ का दुख था कि जो तरीका कैकेयी ने अपनाया था वो मुझे अच्छा नहीं लगा और वो बहुत बहुत ही निर्मम व्यवहार था जो किया गया।
इस नाते से मेरी एक ही इच्छा है कि तुम मुझे भी मेरे राम के पास भिजवा दो। तो ये दुखी होकर, आहत होकर वो अपने दर्द को कहती हैं। भरत ने रानी कौशल्या से क्षमा मांगी, सफ़ाई दी, रानी कैकेयी के व्यवहार पर ग्लानि व्यक्त की। अर्थात यहाँ पर बच्चों, जैसे कि भरत अब तक सभी के सामने उसी चीज़ को बयां कर रहे थे, तो भरत ने यहाँ भी रानी कौशल्या से क्षमा मांगते हैं और उन्हें अपनी सारी बात भी बताते कि इसमें उनका कोई हाथ नहीं है। कैकेयी द्वारा किए गए जो भी वरदान उन्होंने मांगे या जो भी ये सारी घटनाएँ घटी, इसमें कहीं पे भी उनका हाथ नहीं था। रानी कैकेयी के व्यवहार पर भी उन्हें ग्लानि थी। ग्लानि का अर्थ होता है बच्चों पछतावा, कि मुझे इस चीज़ का बहुत दुख है या पछतावा है कि जो उन्होंने किया। तो इस नाते से वो कहते हैं कि राम मेरे प्रिय अग्रज हैं, मैं उनका अहित सोच भी नहीं सकता, मैं निरपराध निरपराध हूँ। अर्थात यहाँ पर वो अपनी, अपने पछताव को व्यक्त करते हुए रानी कौशल्या से कहते हैं भरत कि राम मेरे प्रिय भाई, बड़े भाई, मैं उनकी, उनके बारे में कभी बुरा सोच नहीं सकता, मैं अपराधी नहीं हूँ। कौशल्या ने भरत को क्षमा कर दिया, उन्हें गले से लगा लिया। भरत सारी भरत सारी रात फूट फूट कर रोते रहे। अंततः कौशल्या माता ने अपना, अपनी दया बरसाते हुए उसे माफ़ कर दिया और उसे अपने गले से लगा लिया। और भरत सारी रात इसी चीज़ को या देखते हुए, समझते हुए, जो घटनाएँ घटी उस वक्त के क्षण को याद करते करते वो पछता के रोते रहते हैं, पूरी रात फूट फूट कर रोते हैं कि और कौशल्या से अत्यधिक नाराज़ थे वो। अब हम आगे देखते हैं बच्चों। सुबह तक शत्रुघ्न को पता चल गया था कि कैकेयी के कान किसने भरे। मंथरा अयोध्या के घटनाक्रम से घबरा गई थी, छिप गई थी। कुछ दिनों से उसे किसी ने नहीं देखा था। भरत और शत्रुघ्न शत्रुघ्न राम को वापस लाने पर मंत्रणा मंत्रणा कर रहे थे। तभी शत्रुघ्न की दृष्टि बचकर निकलती मंथरा पर पड़ी। अर्थात सुबह तक शत्रुघ्न को बच्चों ये पता लग जाता है कि कैकेयी के कार किसने भरे थे। मन मंथरा जब से अयोध्या में सारी घटनाएँ घटी थी, इससे मंथरा क्या थी, वो घबरा गई थी और घबरा कर वो छिप गई थी कहीं पे। लेकिन अब यहाँ पर भरत अपने सभासदों के साथ, सभी के साथ मंत्रणा यानी बातचीत करते रहते हैं। तभी शत्रुघ्न क्या करते हैं, वो मंथरा पर उनकी दृष्टि पड़ जाती है जो बचकर वहाँ से निकल रही थी और उसे लपक कर उसके बाल पकड़ लिए, खींचते हुए भरत के सामने लाए। भरत को दासी की भूमिका बताई।
शत्रुघ्न उसे जान से मारने पर उघत थे। भरत ने बीच बचाव किया। अर्थात जब भरत और शत्रुघ्न राम को वापस लाने की सभा में बातचीत करते रहते हैं, तभी वह शत्रुघ्न की दृष्टि पड़ जाती है और वो मंथरा की ओर बड़ी तेज़ी से लपकते हैं और उसके बालों को खींच लाते हैं। खींचते हुए भरत के सामने लेकर आते हैं और भरत को दासी की भूमिका बताते हैं और भरत को जो मंथरा ने किया था वो सारी बात उसकी वो बताते हैं कि किस ढंग से इसने इस बातों को कानों में भरा और फैलाया और जिससे उघत होकर माता ने ये कार्य किया। शत्रुघ्न उसे जान से मारने के लिए उघत थे। उघत का अर्थ होता है उतारू हो जाना, यानी वो उसको जान से मारने के लिए बहुत उतारू हो चुके थे। भरत ने बीच बचाव किया, लेकिन भरत ने मध्य में आके इस चीज़ को संभाला कि ये करना अनुचित है, ऐसा नहीं करना चाहिए। इस प्रकार से फिर वो मंथरा की रक्षा कर लेते हैं। मुनि वशिष्ठ अयोध्या का राज सिंहासन रिक्त नहीं देखना चाहते थे। खाली सिंहासन के खतरे से वे परिचित थे। उन्होंने सभा बुलाई, भरत और शत्रुघ्न को आमंत्रित किया। भरत ने कहा, अर्थात बच्चों, यहाँ मुनि वशिष्ठ ने अयोध्या के राज्य सिंहासन से संबंधित सभी जानकारियों के हिसाब से कि अयोध्या के राज सिंहासन को कभी भी खाली रखना सही नहीं होगा। अगर हमने उसे खाली रखा तो जो आसपास के दुश्मन है या जो हमारे राज्य के दुश्मन है वो कभी भी हमला कर सकते हैं। बिना राजा के प्रजा कैसी? तो इस न, इस बात को वो भली भांति जानते थे और खाली सिंहासन के खतरे से वो भली भांति परिचित भी थे। और परिचित होने का कारण भी यही था कि आसपास के जब ऐसी घटनाएँ घटती हैं बच्चों तो वहाँ पर राज सिंहासन को कभी भी खाली नहीं रखा जाता है। अगर जिस देश का राजा ही नहीं होगा तो वहाँ पर प्रजा कैसे सुरक्षित हो सकती है? उन्होंने सभी को सभा में बुलाया। भरत और शत्रुघ्न को भी सभा में आने के लिए न्योता भेजा। भरत ने कहा, वत्स, भरत से उन्होंने कहा, वत्स, तुम राम राजकाज संभाल लो। पिता के निधन और बड़े भाई के वन गमन के बाद यही उचित है। अर्थात यहाँ पर भरत को समझाते हुए गुरु वशिष्ठ कह रहे हैं कि वह सब तुम इस राजकाज को संभाल लो, क्योंकि पिता की मृत्यु हो चुकी है और आपके बड़े भाई भी वन के पथ पर बढ़ चुके हैं, तो अब तुम्हें ही इस राजकाज को संभालना चाहिए और यही तुम्हारे लिए उचित भी है। भरत ने महर्षि का आग्रह अस्वीकार कर दिया। बोले, मुनिवर, यह राज्य राम का है, वही इसके अधिकारी हैं। मैं यह पाप नहीं कर सकता। हम सब बन जाएँगे और हम राम को वापस लाएँगे। अर्थात यहाँ पर जब महर्षि ये कहते हैं तो भरत ने महर्षि की आग्रह, यानी उनके कही हुई बात को अस्वीकार कर दिया और कहा भी कि हे मुनिवर, ये राज्य तो राम का है और वही इसके अधिकारी हैं। मैं यह पाप कदापि नहीं कर सकता। हम सब वन जाएँगे और भैया को मनाकर वापस लाएँगे, यानी राम को हम लोग मनाकर वापस लेकर आएँगे। वन जाने के लिए सभी तैयार थे। भरत ने सबके मन की बात कही थी और सबकी इच्छा भी ये थी कि राम अयोध्या लौट आएँ। अर्थात वन जाने के लिए सभी अयोध्यावासी, अयोध्या की प्रजा, सभागण, माताएँ, सभी लोग वहाँ पर तैयार थे कि सभी जाके मिल के उनको लेकर आएँगे। और भरत ने इस बात को जान लिया था कि हर कोई राम को लाने के लिए तत्पर था। हर कोई चाहता था कि राम ही आकर वहाँ पर राज्य करें, जिससे उस प्रजा का सुचारू रूप से कार्य हो सके। इस नाते से वे सबकी इच्छा का मान रखते हुए और वो जानते थे कि अयोध्या के सभी लोग चाहते हैं कि राजा राजा राम को ही बनना चाहिए। उन, उनके उनके प्रकार को योग्य राजा हो ही नहीं सकता। तो इस प्रकार से भरत अपनी बात को रखते हुए महर्षि वशिष्ठ को अपने मन की बात बताते हैं और आग्रह करते हैं कि हम सब लोग मिल के वन जाएँगे और वन जाकर हम राजा राम को लेकर आएँगे।